बीजेपी के साथ आये हिस्तेदारी मोर्चा के साथ दल बीजेपी को सहयोग और समर्थन देने की घोशना स्वतंतर देव सिंग की मौजूद्गी में हुआ है लाद गौनावेशी अम्योगी आदितनाथ ने किया विकास योजनाव को लुकारपन विपक्ष पर साथ निश्वाना कहा कॉंग्रिस कभी ना होने देती विराम मद्दिक गर्थना श्माजबादी पार्टी लोईया के वरास्ट्री अध्यक श्रीफपाल यादफ का बयान फिलहार अलाप शमाजबादी पार्टी संग गडबंदन का राग कहा हमसे गडबंदन क्यों नहीं कर रहे अखिलेश देश में कोरोना का प्रकोफ अब भी बरकरार बड़ी संख्या में हो रही मौते 24 घंटे में सास्तों से ज़्यादा लोगों की गई जान नमस्कार आप देखरें अन्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजू नराय मरियाव इलाके में स्टी एफ और बदमाशों के बीच हुई मुटभेड में मुखतार अनसारी गैंग के दो बदमाशों को धेर किया गया है मुखतार अनसारी गैंग आईस शुन्ने एक नौ एक का शार्प शूटर कुख्यात और पेशेवर हत्यारा और एक लाग का इनामी अली शेर ओर्फ डॉक्टर और उसका सेयोगी कमरान ओर्फ बन्नू को धेर किया गया पतादें की पिछले कई सालों से पुर्वांचल में अपराद का पर्याय बना हुआ बदमाश अली शेर को मुटबेड में धेर किर दिया गया है ये शातिर बदमाश जो देश के कई राज्यों में घूम घूम कर हत्या की वारदात को अंजाम दिया करता था इसी बदमाश ने अभी हाल ही में जहरकन के राज्यों जिले के थाना पालुशेत्र में बीजेपी नेता की हत्या की थी एक लाग का इनामी अली शेर मारा गया है बताया ज़ा रहा है कि मुखतार अंसारी के दो गुर्गे मारे गये हैं कुख्याद बदमाश थें काफे दिनों से इनकी तलाश की जा रही थी और आखिरकार पोलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है एक लाग का इनामी अली शेर मारा गया है और इसी खबर पर जादा अपडेट के लिए मेरे से योगी दानिश मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है दानिश मुखतार अंसारी के दो कुख्याद बदमाश मार गिरा है गए है क्या कुछ जानकारी विल रही है मुखतार अंसारी के साथ शूटर अली शेर और डॉक्टर विल रही है मुखतार अंसारी के लिए देखा जाए तो कितने ऐसे बदमाश है मुखतार अंसारी के जो अभी सक्रिये हैं और अलग लग जगाओं पर लगातार अपरात को अंजाम दी रही है मुखतार अंसारी के जहां तक जो लिंकों में आ रहे हैं वो वाराबंकी से ले करके सितापूर मढ़ियाओं लगनों से लेकर जारकन तक कम कर रहे हैं लेकिन चुकि ये भाजपा नेता जो इनकी हट्प्या के किये वड़े थे इसलिए मठीर स्वल्कुल आजम देवन को और समयकों में अजल्कडे इनकी व्यायों आठ कोऊे है तो मुखता शेब各位 मोत्रय में की वहायक ये उनकार को है कियो मुखतार अंकारी की देवक लुचीत पापका जाए लेकिन जो बदमाशों के बाद के लिए प्राइंग को लेकर करके यूगी सरकार काफी इसमें एक्चिम में ज़रा रही है और हाला कि अभी चुनाव से पहले पेले मुद्भेड कहीं नहीं को उसमें कुछ चुनाव कि शारा दिलू कर रही है कि उत्र प्रदेश में बदमाश बिल्कुल दाने शुक्रिया अतमाम जानकारी पहुंचाने के लिए तो मुद्भेड में मुखतार गैंक के शातिर शूटर मारे गए हैं एक लाकाई नामी बदमाश बताए जा रहा है जिसके तलाश लगातार की जा रही थी राश्टिये लोगदल के अध्यक जयन चौधरी ने मत्रा में कहा है कि अगर समाजवादी पार्टी और उनकी पार्टी के गड़बंदन वाली सरकार बनती है तो एक करोड युवाँ को रोजकार देने की दिशा में काम करीगी रालाट के कमान सभालने के बाद मत्रा से सांसद रहे जयन चौधरी वुद्वार को मांट प्रधान सभाश शेतर के बाचना गाउंस थे तो मूरकी इंटर कालिज के खेल मैदान में आयोजित पार्टी की ओर से पहली जन सभाश को संबोदित कर रहे थे जयन चौधरी ने इस दोरान कहा कि प्रधान मंत्री किसानों को साल भर में मात 6,000 रुपए दे कर कहते हैं कि हमने किसानों पर इतना पैसा खर्श कर दिया जबकि महंगाई उनके सत्ता में आने के बाद से अब तक कई गुनाब बढ़ चुकी है और किसानों के आए दोगोनी होने के बजाए आधी रह गई है इस पर भी डीजल पैट्रोल की कीमत में हर दिन 35 पैसे का इजाफा हो रहा है राश्चे लोगदल के अधियक्ष में एलान किया है कि उनका गड़बंदन किसानों को बीजोपी सरकार के तरफ से दिये जाने वाले 6000 रुपे के सापिक शहर साल 12000 रुपे देगा और लगू और सिमान किसानों और दूसरों का खेत जोतने वालों को 15000 रुपे दिये जाएंगे उन्होंने किसानों का बिजली बिल माफ करने और भविश्य में हाफ करने का भी वादा किया है यानि कि एक के बाद एक तमाम जो दल हैं वो लगातार जनता को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं सबसे जादा दाओ किसानों पर खेला जा रहा है उत्रप्रदेश के मुख्या योगी आदितनाथ ने गौणडा में 1132 करोड रुपे 344 विकास प्रियोजनाव का नुकारपण श्रीला न्यास करने के बाद अपने संबोधन में विपक्षपा निशाना साते वे कहा है कि आयोध्या में भगवान राम के मंदिर का भवे निर्मान शुरू हो चुका है अगर सपा बसपा या कॉंग्रिस सत्ता में होती तो मंदिर कभी नहीं बनने दे थी उन्होंने कहा कि जो लोग पहले भगवान राम के अस्तित्व को नकारते थे वो आज भगवान राम को अपना बता रही है योगी ने आतंगवात को कॉंग्रिस की दिन करार देते वे कहा कि कश्मीर को विशेश राज़कर दरज़ा देने वाले अनिशे 370 को खत्म करके सरकार ने अपने वादे पर अमल करके दिखाया है और सरकार सामिक प्रयास के साथ काम कर रही है मुख्यमंत्री ने कहा कि पिशली सरकारों के शाशनकाल में गरीबों को ना आवास, ना बिजली, ना साच्वाल्य और ना ही रसोई गैस मिलते थी पहले गौणडा में जो योजराएं आती थी वो बस्टाचार की शिकार हो जाती थी और साल 2017 के पहले प्रदेश में कानूर मिवस्था ध्वस्त थी तब माफिया सत्ता का सुक भोगते थे और होली दिवाली और जनमस्टमी से पहले करफ्यू लग जाता था मगर बीजोपी के सरकार आने के बाद परिवर्टन साब देखा जा सकता है उन्होंने का कि साल 2017 से पहले गौणडा और बल्राप और दंगों की चपेट में होते थे लिकिन आज दंगाईयों के साथ पीड़ी भरपाई करके खत्म हो जाएगी आने वाले विधानसबा चणाव को लेकर अरकोई राज़्यितिक समिकरन साध्री में लगा है वहीं सुदारी मोचा के साथ घटक दलों ने आने वाले विधानसबा चलाव में बीजेपी को अपना सयोगी और समर्थन देनी की घोष्णा की बीजेवी प्रदेश अध्यक्ष सतंतर देव सिंग की मौजूदगी में ये एलान हुआ इस औरान मोचे के घटक दलों में भार्तिय मानव समाजपार्टी के रास्टी अध्यक्ष केवर्थ रामधनी बिंद मुसहर आंदोलन मंच के रास्टी अध्यक्ष चंद्रमा वनवासी शोशित समाजपार्टी के रास्टी अध्यक्ष बाबुलाल राजपर समय तमाम लोग मौजूद रहे मोचे में राजपर समाज के दोनेता शामिल हुए सतंतर देव सिंग ने कहा है कि सभी गरीबों का पक्का मकान बनाना है 2024 तक जो गरीब बचे हैं उन सभी गरीबों को पक्का मकान देना है स्वाचाले देना है आईशुबान का कार देना है बिजली का कनेक्षन देना है स्वास तो सिक्षवा भी फ्री करना है जब कानून का राज होता है तो गरीबों का सम्मान होता है ब्रस्टरचार नहीं होता गुंडागर्दी नहीं होती अपराद नहीं होता आम जनता ये जानती है कि भारते जनता पाठी की सरकार में कानून का राज रहेगा और गरीबों का विकास होगा अम्रोहा में परिवर्तन यातरा लेकर अम्रोहा पहुंचे प्रगतियर स्माजवादी पार्टी लोहिया के रास्टी अध्यक श्विफपाली आदव ने कहा कि अकि अगर अखिलय श्रीन प्रसुपा से गण बंदन नहीं किया तो नेता जी याली कि मुलाइम सिंग यादव थ प्रचार करेंगे इतना ही नहीं श्रिफपाल ने इशारों इशारों का आए कि अगर समाजवादी पार्टी से गड़ बंदन नहीं होता तो उनकी पार्टी कॉंग्रिस से गड़ बंदन कर सकती है तो हम रोहा के तस्वीरें जहाँ पर एक बार फिर से रास्चे अध्यक शिफपाल सिंग यादफ का बड़ा बयान सामी आया है उसका काफी नुकसान अखलेश की पार्टी समाजवादी बार्टी को हो सकती है देखे जात के हम पर दहर्म के नव पर नहीं है तो हॉत रुक् दो समन रहें किसे का प्रिध रो रहा है पिछरे पर के लोगों का प्रिध अ मुस्लिम भाहियों का पीड़न को रहा है नहीं तो प्यातियों क chosen हो रहा है आज सफ़ा विधायक अबदुला आजम खाकी जो है MPMLA कोट में सुनवाई है, फट जी पासवर्ड मामले को लेकर, क्या कहीं है इस पर देखें, बिद्वेस्पूर जो भी कारवाई होई है, आजम भाई के खिलाब, बिद्वेस्पूर, उपगरों भी उपर आईगा, और ब बड़ा काम भिया था, युनिवरस्टी बना करके, बोड़ा काम भिया था, केंद्री मंत्री अनुप्रिया पठील के परिवार में छुड़ी महाभारत खत्म होने का नाम नहीं ले रही, से आपसी जगडे में अब परिवार की सबसे चोटी बेटी अमन पठील भी कूद ग आया है, इतना ही नहीं, उन्होंने पलवी उनके पती पर कोई बड़ी साजिश रश्री की आशंका भी जताई है, हमनी जीचीपी को भेजी गई ये चिठी, मीडिया के जरिये सारवजनिक भी कर दी है, इस चिठी के सामने आने के बार परिवार का जगड़ा एक बार फिर स फूटी बेटी का ये कहना है कि उनकी मा को खत्रा है, और इसको लेकर लगातार एक चिठी भी ओ, रीजीपी के नाम लिख चुकी हैं। ने हिस्सा लिया था, नेशनल टेस्टिंग अजनसी एंट्रिये ने ये कहते वे शीष अदालत का रुख किया था, क्योंच न्यायाले के आदेश के कारण परिणामों में देरी हो रही है। उससे दूर किया जाएगा। पीठ ने याजका करता के वकील से कहा, कि आप अपने मौकिलों के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन उन लाखो चात्रों पर विचार नहीं कर रहे हैं, जो परिणाम की परतीक्षा कर रहे हैं। बता दें कि अपनी आजका में, एंट्रिये ने सोलापूर के दो मिदवारों के लिए फिर से नीट आयुजित करने के लिए बंबे हाई कोट के आदेश को चुनाती नी थी। जिन्होंने आरूप लगाया था कि परिक्षा शुरू होने से पहले परिक्षा केंद्र पर उनकी टेस्ट बुखलेट और OMR शीट मिल गई थी। लेकिन कई हफ़ते बीड जाने के बाद भी कोई कारवाई ना होने से परिशान महिला कर्मी ने जलाधिकारी को शुकायत पत्र देते हुएAM पूरा मामला बताए जा रहा है तो बारा बंकी की की तस्वीरे हैं जहाँ पर करने की बात केना है कि यह ती आदीख्षक लगातार इसका शारीक शुषण कर रहे थे जिसे वो काफी जादा परेशान हैं से पहली वह से कई बार शुकायत दर्च कराई है लेकिन पूए कारवा हार वो लगातार लगा रही है से पहली वो शुकात कर चुकी है लेकिन शुकात करने के बावजूद भी कोई कारवाई नहीं हुई है कि अन्यम सम्मधा करूं जाटा परों लिए से उपकेंडर के वारी इस पर पोच्टेट हूं सम्मधा एन्यम के पोच्ट पर मेरे साथ यहां के अधिक्षे के खुल्दी मौर्या वो गंदी गंदी बात करते हैं जिसकी सिकायत मैंने या एस पी साब के पास भी किये और एडियम साब के पास किये महला आयो किये मुख मंतरी जी के पोटल पर भी किये जिसको कोई कारवाई नहीं हुए नहीं हो रहे है पर आपडेट के लिए मेरे सयोगी रविंद्र पठेल मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है रविंद्र क्या कुछ जानकारी मिल रही है एनम लगातार स्वियसी अधिक्षव पर गंबीर आरूप लगा रही है इस पूरे मामने में पुलिस क्या कह रही है देखे काजोर पुलिस से महिला ने जो है पहले ही सिकायत कर रखी थी पुलिस अधिच्छक से नवागत पुलिस अधिच्छक आये हैं अब उनसे भी सिकायत की गई थी लेकिन इस पे कारवाई नहीं हुई जब पुलिस से सिकायत की गई थी तो वहाँ पर जान पहुंची उसके बाद यहां पर किया दिख्षक इस पर लगातार जो है शिकार दूबाव बनाया जाता है अगर बात नहीं मानी जाती है तो अनाव्चक जो है उसके बुलाया जाता है और नहीं जाती है उसका कहना है कि सारी शोशन करने की कोशिश लगातार उसके साथ हो रही थी जिसकी शिकायत वो पहले भी कर चुकी है लेकिन कोई कारवाई अब तक नहीं हो पाई है बारबंकी पुलिस ने फरजी लूट का खुलासा कर दिया है जानकारी के मताबिक अर्ज में डूबे लखनों के दो यूवकों ने पुलिस को लूट की फरजी सूशना दी थी दोनों यूवकों ने बारबंकी के कुर्सी कोतवाली शित्र में करीब 7 लाख रुपे की फरजी लूट की कहानी रची थी पुलिस से मामले की जाश परताल के दौरान करीब 4 लाख रुपे भी बरामत कर लिये बता दें कि तीन दिन पहले लखनो के दो यूवक वारबंकी में कर्ज लिया हुआ रुपे देने जा रहे थे इस दोरान दोनों यूवकों ने पुर्सी पुलिस को रास्ते में अग्याद बदमाशों द्वारा पैसे लूटने की सूशना दी थी मामले में पुलिस ने जाज परताल करते हुए मामले का खुलासा कर दिया है कर्ज में डूबे यूवकों ने खुद ही फर्जी लूट की कहानी रची थी और पुलिस में फर्जी सूशना दी थी फिलाल पुलिस ने फर्जी लूट का खुलासा कर दोनों यूवकों पर मुकदमा दर्ज कर लिया है तो बारबंगी की तस्वीरे आप देख रहे हैं जहां पर पुलिस ने फर्जी लूट का खुलासा करते हुए दोनों यूवकों को हिरास्त मिले लिया है दरसल कुछ तिन पहले ही दो युवकों ने फरजी लूट की कहानी रची थी और पुलिस में इसके शिकायत दर्च कराई थी जिसके बाद चानवीन की गई और अब इस पूरे मामले का खुलासा कर दिया गया है बताये जा रहा है कि दोनों युवक कर्ज में डूब गए थे और करीब इनके पास से चार लाख रुपए भी मिले हैं तो ऐसे में इनों ने जूटी कहानी गड़ी है और पुलिस में सूचना दी आखिरकार दोनों को हिरासत में लेली आ गया है इसे पूष्टाज की जा रही है तो बारबंकी का ये पूरा मामला है जहां पर पुलिस ने फरजी लूट का खुलासा करते हुए दोनों युवक को हिरासत में लेकर पूष्टाज कर रही है दरसल दोनों युवक कर्ज में डूबे थे और युवक को ने ऐसे में बदमाशदवारा लूट की जूटी कहानी रची पुलिस को गुमरह करने की कोशिश की लेकिन पुलिस ने जोब गेहनता से चानबीन की है तो फिर जो सच्चाई है वो सामने आ गई है तो बारबंकी के तस्वीरे आप देख रहे हैं कर्ज में डूब के युवक को ने जूटी कहानी रची और पुलिस को गुमरह करने की कोशिश की है लेकिन पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए इसका खुलासा किये है और दोनों युवक को गुमरह सपर ले लिया हैं सपूश ताज भी की जा रही है देश में जानलेवा कोरोना वारस का प्रकोप अभी बरकरार है देश में अभी भी बड़ी संख्या में मौते हो रहे हैं पिशले 24 घंटों में कोरोना के 16,156 कोरोना के से सामनी आए वहीं कल 733 लोगों की जान चली गई है जिसके बाद अब तक मरने वाले लोगों की संख्या 4,56,000 से ज्यादा हो गई है केंद्रस्वार्स और परिवार कल्यान मंत्राले के मताबिक देश में पिशले 24 घंटों मे 17,095 लोग ठीक हुए हैं देश में इस वक्स अक्रिय मामलों की कुल संख्या 1,60,000 से ज्यादा है देश में अब तक कोरोना के 3 करोड 82,31,809 मामले सामनी आ चुके हैं जिन में से अब तक 3 करोड 36,00,000 से ज्यादा ठीक हुए हैं केंद्रस्वास मंत्वाले के उसे जारी आक 17,00 लग चुकी है भारते चिकिस्ता नुसान परिशद ने बताया कि भारत में कल कोरोना वारस के लिए 12,90,900 सेंपल टेस्ट किये गए जिसके बाद कल तक कुल 60,44,99,405 सेंपल टेस्ट किये जा चुके हैं बेगुसराई के भगवानपु थाना श्रेत्र में बेख़ौफ अपराधियों ने बंधन बैंक कर्मी से हत्यार किबल पर 1,10,000 रुपियों की लूट की खटिना को अंजाम देकर मौके से हत्यार रहाते वे फरार हो गए बताया जा रहा है कि बंधन बैंक में कारेत महिला सम्हू बग्रस से बंधन बैंक कर्मी अमर्जीत कुमार 1,10,000 रुपे लेकर वापस बंधन बैंक भगवानपु जा रहा था उसी तोरान रास्ते में एक बैक पर सवार तीन अपरादी हतियार के बल पर 1,10,000 रुपे साइथ मोबाइल टैब मार्फो डिवाइस लूट कर मौके से फरार हो गए वही पिड़ित ने थाने में तहरीर दी हैं जिसके बाद पुलिस मामरे की छानवीन में जूटी हुई है बिजनौर के ज्वापता गंच का रहने वाला शुबहम आए दिन मामुरी कहसुने को लेकर अपनी मा से छगड़ा करता रहता था शुबहम नशे का आदी था मा के मना करने पर उनकी बात को अक्सर नजर अंदास किया करता था बीती राज शुबहम और उसकी मा समीता और बहन से किसी बात को लेकर जगड़ा हो गया जिसे लेकर गुस्ताय शुबहम ने अपनी मा और बहन के सिर्फ पर भारी भरकम चीज से वार कर मौके से फरार हो गया सुच्णा मिलते ही बौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को अस्पताल भेजा जहां इलाज के दुरान मा ने दम तोड़ दिया बताया जा रहा है कि बेटे ने मा और बहन पर किसी भारी चीज से वार कर दिया और मौके से फरार हो गया इलाज के दुरान मा की मौत हो गई है वहीं बहन की हालत पीखत कम भी बताई जा रही है पाना नजीवाबाद के जपता गण मुहले में सुभम नाम का एक नवईवत जो मांसिक रूप से बिच्छिक रहता था अपने मा के उपर पहले भी अटेक कर चुका था आज अर्ध रात्रे में अपनी मा सविता और बहन चंचल के उपर ब्लंट अब्यक्ट से हमला किया मा की मौत हो गई और बहन का इलाज चल रहा है यह बता जा रहा है कि इसका इलाज भी चल रहा है और पहले से भी परवारिक प्लेश जिवाद लोगमास से के पसंतुन के कार्ट इस प्रकार की हरकत करता रहता है गौर्णा में बीजेपी सांसद और भारतिये कुष्टि श्रंग के रास्टी अध्याक्ष बिजभूशन सरंड सिंग ने बयान देती वियोंप्रकाश राजपर और खिलेश श्रादा पर जम का निशाना साधा बिजभूशन सरंड श्रिंग ने कहा है कि जो धारा के विप्रीत चलेगा उसकी पहचान मिट जाएगी 2017 विधान सबाच चुनाओ में नतीज़ा सब के सामने है मुस्लिप का वोट सभी को चाहिए लेकिन ओवसी को कोई मंच पर नहीं लाना चाहता अगर ओविसी का समझोता होगा तो वो राजपर के जरीए होगा बीजभूशन सांसर दे मुस्लिम समाज को अपनी जवात में शामिल होने के लिए भी ओफर दिया देखे होंगे कि अगले लोकसभा के चुनाओं में बसपा और सपा एक मंच पर आये थे और उसका परणाम आपने देख लिया है कि क्या हुआ देखे धारा के साथ धारा के साथ आप चलेंगे तो आपका सफर पूरा होगा धारा के विपरीत आपका सफर बहुत कठिन होगा आज जो राजभर हैं ये धारा के विप्रीत चल नहीं है ये धारा के साथ नहीं चल नहीं है राजभर समाथ जो है जो गाउं का आदमी है वो सदेव भारतिय जनता पार्टी को मदद किया है और मैं राजभर को चुनोती देता हूँ कि राजभर सारे राजभरों के नेता नहीं है और इसे के साथ फिलाल कबरों में इतना ही आप बने रहें नीज वालिलिया के साथ